हमारे पास है emission of neutrons. The nuclei U-236 uranium, which is the fissioning nucleus, is uh, in fission process has 92 protons and और न्यूट्रॉन कैसे हम निकाल सकते हैं? 236 में से 92 को माइनस करें तो 144 न्यूट्रॉन्स आ जाते हैं। टोटल मैस नंबर होता है ना न्यूक्लियस का, किसी भी एटम का जो मैस नंबर है ऊपर लिखा हुआ होता है, जैसे इसमें यू यू के ऊपर 236 लिखा हुआ है। अब इसमें जितने प्रोटॉन होंगे उतने ही इलेक्ट्रॉन होंगे। किसी एक की भी तादाद हमें बता दी जाए और हमें इसका मैस नंबर पता हो तो हम उसमें से इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन की जो तादाद है वो माइनस करके फिर न्यूट्रॉन निकाल सकते हैं। तो 236 इसका मैस नंबर है, 92 प्रोटॉन है या न्यूट्रॉन है, तो बाकी हमारे पास 144 न्यूट्रॉन्स आ जाएंगे। The neutron proton ratio of uranium is nearly 1.6। Primarily fission fragments form immediately, यानी फ़ौरन बनते हैं। After fission will retain this same neutron proton ratio, but most stable nuclei have neutron proton ratio of nearly 1.2 to 1.4, यानी भी एग्जैक्ट सेम नहीं होते बल्कि इनमें डिफरेंस आता है। The fragments X and Y emit some neutrons, इस तरह कुछ न्यूट्रॉन एमिट होते हैं। पहले भी आपको बताया कि 2.47 on the average. Energy in a fission reaction, इस रिएक्शन में हमें अच्छी खासी एनर्जी भी मिलती है। The rough estimate of disintegration energy, यानी तोड़ फोड़ की, यूरेनियम टूटता है ना, इसलिए इसकी एनर्जी को हम डिसइंटीग्रेशन एनर्जी कहते हैं। Q for a fission process can be made as follows, इस तरह से करेंगे। एक्चुअली 54 चैप्टर में बाइंडिंग एनर्जी का है, तो वो हमने पहले मैं आपको ये चूँकि थ्योरेटिकल था तो मैंने कहा ये करवा दूँ, उसमें कैलकुलेशंस हैं वो बाद में करेंगे तो इसकी डिटेल वहाँ आपको मज़ीद अच्छी तरह समझ आ जाएगी बाइंडिंग एनर्जी की। The average binding energy per nucleon for uranium is 7.6 MeV। इसका ग्राफ में वैल्यूज़ भी दी हुई होती हैं कि यूरेनियम की जो बाइंडिंग एनर्जी है वो 7.6 MeV है। तो total number of new nucleon is nearly 240, 236 है ना, 238 भी है यूरेनियम, तो उसको हमने आसानी के लिए 240 ले लिया कि अगर हमारे पास न्यूक्लियंस होते हैं number of neutrons plus number of protons जो न्यूक्लियस में मौजूद होती है ना उसका सम न्यूक्लियंस कहलाता है। तो तकरीबन ये 240 इन्होंने अज्यूम कर लिया। एक्चुअली अगर 236 लिखते तो ज़्यादा आपको बिल्कुल क्लियर होता, अब उसके करीब करीब है ना इसलिए 240 लिख लिया। Suppose the two fragments form are of equal masses, अब ये सपोज कर लिया कि दोनों जो उसके बनने वाले हैं फ्रेगमेंट्स उनके मैस इक्वल हैं, तो 120 120 दोनों के होंगे। And their average binding energy per nucleon is 8.5 MeV। तो उसके लिए फिर बाइंडिंग एनर्जी अगर हम कैलकुलेट करें इस मैस नंबर पे तो वो 8.5 MeV आती है। जैसे जैसे मैस नंबर इंक्रीज होता है ना फिर बाइंडिंग एनर्जी कम होना शुरू हो जाती है। तो यूरेनियम का ज़्यादा है तो उसकी 7.6 है, तो जो इसके फ्रेगमेंट्स बने हैं उनका मैस नंबर कुछ कम होंगे तो उसकी 8.5 आ गई।
अब यहाँ ये फार्मूला फ़िलहाल आप इसको मेमोराइज़ करें, 54 चैप्टर में इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छी तरह ये क्लियर हो जाएगा। Q इज़ इक्वल टू, ये एनर्जी को शो करता है, Q is equal to two into ये बाइंडिंग एनर्जी 8.5 एम ई वी एक फ्रेगमेंट की है, ठीक है, और ए बाई टू यानी इसका जो अगर ए मैस नंबर टोटल है तो ए बाई टू उसका हाफ होगा। ये बाहर टू हमने कर दिया तो इसका मतलब है ये टोटल दोनों फ्रेगमेंट्स के लिए हमारे पास एनर्जी आ गई, और ये यूरेनियम की उसमें से हम माइनस करेंगे। ये फिशन फ्रेगमेंट्स की एनर्जी पहले है जो हमें मिले हैं पार्टिकल्स, और यूरेनियम की उसमें से सब्ट्रैक्ट करके जो रिजल्टेंट हमारे पास एनर्जी आ जाएगी कैलकुलेशन के बाद वो 200 एम ई वी आ जाएगी। यानी एक फिशन के रिएक्शन में हमें 200 एम ई वी एनर्जी मिलती है। और इसकी फिर ये इक्वेशन है कंप्लीट फिशन प्रोसेस की, a specific description of fission process is as under uranium U two thirty five plus neutron, तो यूरेनियम टू थर्टी सिक्स बना, ये कम्प्लेक्स न्यूक्लियस होता है और इससे जीनॉन और स्ट्रॉन्शियम बने और साथ टू न्यूट्रॉन्स एमिट हुए। और इस प्रोसेस को मज़ीद डिटेल में स्टेबल बना के आपको दिखा रहे हैं कि ये जो जीनॉन है ये सीजियम में और फिर बेरियम में और फिर एल ए में और फिर सी ई में कन्वर्ट होके स्टेबल होता है डिफरेंट प्रोसेस में गुजरने के बाद। इसी तरह एस आर वाई में और वाई फिर जी आर में कन्वर्ट हो जाता है और स्टेबल न्यूक्लियस बन जाता है।